नमस्कार दोस्तों, एक बहुत बड़ी दुखद घटना इस समय पर आप लोगों ने सुनी होगी और वो है कि भाई एक स्टैंड अप comedian जो हमारे पूरे भारतवर्ष के हर घर, हर परिवार के हर व्यक्ति को हंसाते हैं, Raju Srivastava जी, उनकी आकस्मिक मृत्यु हो गई है। ये बहुत दुखद घटना है। कहते देश का कोई भी एक ऐसा व्यक्ति जो लोगों के किसी भी तरह से काम आ सके, यदि उसके साथ कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाए तो वो सबके लिए एक दुख की भावना वाली बात होती है।
दुख की बात,
लेकिन उससे बड़ी दुख की बात यह है कि फ्रेंड्स, एक बहुत बड़ी ह्यूमर मार्केट में फैला हुआ और वो ह्यूमर क्या बता रहा है कि भाई Raju Srivastava Gym गए थे और कार्डियो कर रहे थे और कार्डियो करते करते ट्रेडमिल पर उनको हार्ट अटैक आया और उनकी Death हो गई।
बिल्कुल ऐसा ही है,
सर ये ना बहुत दुखद बात होती है और ऐसी घटना होती है कि भाई जो माँ बाप सुनते हैं ना, उनको लगता है यार हमारा बच्चा Gym जाता है, कहीं ऐसा तो नहीं वो ज़्यादा कार्डियो करता हो, ज़्यादा रनिंग करता हो। तो एक तरह से कहीं ना कहीं एक भ्रम फैल जाता है बाजार में कि भाई जिनको नॉलेज नहीं है वो सोचते हैं कि भाई यार अगर Gym जाएगा तो कहीं ना कहीं खतरनाक जगह जा रहा है हमारा बच्चा, है ना।
बिल्कुल।
तो ये ह्यूमर जो फैला हुआ है ना सर, इस पर थोड़ा सा आप जरूर प्रकाश डालिए, क्योंकि बहुत से लोग कई बार पहले भी ऐसा हो चुका है कि भाई ये एक फिल्म एक्टर था, ये Gym कर रहा था, एक्सरसाइज कर रहा था, कार्डियो कर रहा था या स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कर रहा था, उसकी Death हो गई। इसके पीछे कारण क्या है कि क्या वास्तविकता में Raju Srivastava की Death Gym करने से हुई है या इसके पीछे कुछ और कारण है? क्या आपको लगता है इसमें क्या डाउटफुल बात है जो लोगों को समझनी चाहिए? जी
सर ऐसा है कि आ, मैंने इनके बारे में पढ़ा था, किसी कार्डियोलॉजिस्ट ने बोला था कि इनका ट्रीटमेंट जो है हार्ट का पिछले दस साल से चल रहा था, ठीक है।
जी
तो श्योरिटी के साथ तो मैं हम बोल नहीं सकते कि ऐसे ही है, पर लेकिन अगर कोई कार्डियोलॉजिस्ट बोलते हैं तो उनकी बात में यानी कुछ ना कुछ वेटेज होती है।
हम्म।
तो अगर सर किसी को आप ये देखिए कि बेसिकली हम किसी का पैमाना क्या होता है उसकी हेल्थ नापने के लिए, उसकी हार्ट की एंड्योरेंस नापने के लिए क्या पैमाना है, वो है हमारी बॉडी के टेस्ट, जिसको हम बोलते हैं लिपिड प्रोफाइल, ठीक है।
जी जी।
अब लिपिड प्रोफाइल में तीन बड़ी मेजर सी चीजें होती हैं। पहली होती है टोटल कोलेस्ट्रॉल बॉडी का, ठीक है।
जी।
दूसरा होता है ट्राइग्लिसराइड्स और तीसरा होता है एलडीएल, जिसको हम बोलते हैं लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन।
जी।
अगर सर एक नॉर्मल लैब के अंदर यूनिट होती है कि आपका जो कोलेस्ट्रॉल है वो दो सौ से कम होना चाहिए, ठीक है। वो अगर दो सौ से ऊपर भी अगर होता है तो फिर भी इतना घातक नहीं है कि दो सौ दस, पंद्रह, बीस आता है, क्योंकि लाइफस्टाइल इस तरीके का हमारा। लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, मान लीजिए साढ़े तीन सौ, चार सौ चला जाता है, हमें पता चलता नहीं क्योंकि हम रेगुलर तो टेस्ट करवाते नहीं है।
जी।
और आजकल ये हो चुका है कि चालीस साल की एज जो है इतनी मतलब क्रूशियल एज बन चुकी है कि जो ज़्यादातर सेलिब्रिटीज भी हम देख रहे हैं, चाहे वो सिद्धार्थ शुक्ला हो, है ना, चाहे हमारे Raju Srivastava जी हो, तो ये बड़ा एक बड़ी कॉमन सी चीज़ निकल कर आ गई कि यार चालीस साल एज होती है और कुछ ना कुछ हो जाता है। अच्छा, दोनों की दोनों जो सेलिब्रिटीज हैं ये कहीं ना कहीं इनका रिश्ता जो है वो Gym से था।
जी।
अब है क्या कि पीछे से अब हमने सुना कि भाई उन्होंने ट्रेडमिल पे रनिंग करी या कुछ एक्टिविटी करी तो उनको अटैक पड़ गया, लेकिन सर रियलिटी में ऐसा होता नहीं है।
ओके।
अगर हम रनिंग करते हैं या हम वॉकिंग करते हैं, अब ये देखते होंगे कि जितने भी डॉक्टर्स हैं या स्पोर्ट्स एथलीट्स हैं या या कोई सपोज करिए आपकी कोई कार्डियोलॉजिस्ट है, इवन वो जो टेस्ट भी करवाते हैं आपकी इको वगैरह, तो वो भी ट्रेडमिल के ऊपर होते हैं, है ना।
वो रनिंग करा बिल्कुल।
तो अगर वो इतना नुकसानदायक होता कि भाई gym में रनिंग करना, तो वो ये टेस्ट का पैमाना होता नहीं।
जी,
तो लोगों के अंदर ये क्या धारणा चली गई है कि भाई अगर हम वर्कआउट करेंगे, gym जाएंगे, नुकसान होगा, जबकि पीछे कारण बहुत कुछ और होता है। अब
मतलब 10 साल से ऑलरेडी हार्ट पेशेंट थे, ये मैसेज हम लोग देना चाहते हैं।
हाँ जी सर, ये मैंने बिल्कुल।
और ऐसा बिल्कुल आप एक बात को ना सोचें कि भाई gym करने से या कार्डियो करने से इस तरह की घटनाएं होने की संभावना है।
बिल्कुल।
क्या है कि पीछे का बैकग्राउंड कितना है। ऐसे तो सर एक और बात मैं आपको बताऊं, बड़ी मज़ेदार बात आपको लगेगी और बहुत सारे व्यूवर्स इस बात को जस्टिफाई करेंगे। आप ना सुबह उठकर पार्क जाइए 5 बजे 6 बजे, 6 से 7 के बीच में जब पार्क में रनिंग कर रहे होंगे या घूम रहे होंगे ना, तो आपको 90% लोग अनहेल्दी मिलेंगे।
बिल्कुल।
पेट निकला हुआ है, किसी की चाल टेढ़ी है, किसी के हाथ टेढ़े हैं, कोई गलत एक्सरसाइज कर रहा है, कोई कमर पकड़ के बैठा है, ओल्ड एज के लोग बैठे हैं।
बिल्कुल ठीक है।
इसका मतलब तो ये हुआ कि भाई पार्क जाने से आपका पेट निकल जाएगा, आपका फैट बढ़ जाएगा, आप ठीक से चल नहीं पाएंगे, आपके घुटनों में दर्द होगा, आपको सांस की बीमारी हो जाएगी या आप बुढ़े हो जाएंगे। प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम मैसेज समझने की है। लोगों को पता है कि पार्क जाने से स्वस्थ रहेंगे, लेकिन स्वस्थ रहने के लिए क्या करना चाहिए वो सही समय पर निर्णय नहीं ले पाते, जिसकी वजह से ज़्यादातर अनहेल्दी लोग आपको मिलेंगे, क्योंकि वो अनहेल्दी होकर परेशान हो चुके हैं। और जो हेल्दी लोग हैं वो अनकॉन्शियस हैं, वो अभी भी अपने घर पर पड़े हैं। ये रेशो बहुत कम है कि भाई बहुत हेल्दी और बढ़िया फिटनेस वाले लोग पार्क में रनिंग कर रहे हैं, जॉगिंग कर रहे हैं, कम दिखेंगे आपको, अनहेल्दी ज़्यादा दिखेंगे। तो इसका मतलब माइंड में ये एक भ्रम नहीं बना लेना है कि अनहेल्दी अनहेल्दी हो जाएंगे अगर आप पार्क जाते हैं तो। Gym जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, कार्डियो करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते हैं, जुम्बा करते हैं, एरोबिक करते हैं, स्विमिंग करते हैं, डांस करते हैं, जितनी भी आप एक्टिविटीज़ करते हैं वो आपको स्ट्रेंथ देता है और आपकी लाइफस्टाइल को मच बेटर बनाता है। डिपेंड इस बात पे करता है कि आप अपनी लाइफ में डिसीजन कब लेते हैं। आप स्वस्थ रहने के लिए एक्सरसाइज करते हैं या बीमार हो जाने के बाद स्वस्थ होने के का प्रयास करते हैं, यह आपके ऊपर निर्भर करता है। तो gym आप अच्छे से करें और अपने मन से इस डाउट को बिल्कुल निकाल दें कि भाई अगर मैं gym करूंगा तो ऐसी संभावनाएं हो सकती हैं। और gym के बहुत सारे कोचेज़ हैं, बहुत सारे एक्सपर्ट्स हैं जो आपको इस बारे में बताएंगे और बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, उनको भी स्टडी करें, डॉक्टर से बात करें कि क्या मुझे एक्सरसाइज करनी चाहिए या नहीं, वो भी आपको रिकमेंडेशन देंगे, है ना सर। तो ये मैसेज हम सबसे पहले तो हृदय की गहराइयों से Raju Srivastava जी के लिए एक श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं कि वो जहाँ भी ईश्वर के पास हैं, आने वाला जो उनके परिवार का समय है वो बहुत बेहतर हो और किसी व्यक्ति की कमी को पूरा नहीं किया जा सकता, पर किसी भ्रम से बचा जा सकता है जानकारी के माध्यम से।
बिल्कुल उनके नहीं किया जा सकता।
स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari और मेरे साथ साथ में हैं आपके सुनहरे भविष्य की हम लोग कामना करते हैं।
नितिन धवन।
जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।